दोस्तों जब हमारा समिधान बनाया जा रहा था तो हमारे Constituent Assembly के लोगों ने दुनिया के अलग-अलग देशों के Constitutions को स्टडी किया उनमें से जो बाते अच्छी लगी उन्होंने उन बातों को भारत की परिष्थितियों के हिसाब से ढाल कर हमारे समिधान का हिस्सा बनाया इन्हीं Constitutions में से एक Constitution था अमेरिका का Constitution जब American Constitution को स्टडी किया जा रहा था तो उसे पढ़ने के बाद एक Proposal उठता है Constituent Assembly में ये Proposal आया कि क्यों ना Article 21 में Procedure Established by Law के साथ-साथ Due Process of Law शब्द को भी डाल दिया जाए लेकिन ये Proposal रिजेक्ट हो जाता है बहसबाजी के बाद ये Proposal रिजेक्ट हुआ और 28 साल बाद 1978 में यही शब्द को इंडिरेक्ली Honorable Supreme Court ने Article 21 का हिस्सा बना दिया जिस केस में Honorable Supreme Court ने ये स्टेप लिया उस केस का नाम है मेंका गांधी वर्सिज यूनियन ओफ इंडिया आज की अपनी स्वीडियो में हम समझेंगे कि मेंका गांधी वर्सिज यूनियन ओफ इंडिया एक बहुती फेमस केस इस केस में क्या-क्या बातें Honorable Supreme Court ने कही क्या थे इस केस के facts और देखेंगे कि Article 21 को किस तरहां से Honorable Supreme Court ने एक नया रुख दे दिया एक नया माइना दे दिया एक नया मतलब दे दिया So Welcome to Study IQ, My name is Chandra Kuba, अगर आप मेरी वीडियो की PPTs डाउनलोड करना चाहें तो Telegram के इस चैनल को आप जॉइन कर सकते हैं एक बहुती अच्छी ख़बर है उन सभी students के लिए जो कि किसी भी state judicial services की त्यारी कर रहे हैं Study IQ आपके लिए लेकर आया है, एक बहुती comprehensive and integrated course जहां आपको सभी major, minor and local laws प्रवाइड कराया जा रहे हैं साथी में आपको languages के classes दी जा रहे हैं और test series आपको प्रवाइड कराया जा रहे हैं और साथी में हर हफ़ते एक live doubt का mentorship session आपके साथ conduct कराया जाता है देखे जब हम बात करते हैं मेनका गांधी case की तो हमें देखने को मिलता है कि अपने आप में एक बहुत important landmark judgment ये रहा जिसमें seven judges की एक bench ने एक unanimous decision पास किया था और article 21 का एक बहुती बड़ा मतलब यहाँ पर निकल कर आता है इस case को famously आप personal liberty case के नाम से भी जानते हैं यहाँ हमें देखने को मिलता है कि article 21 में the right to life and personal liberty की जो बात की गई है उसमें पहले जो हमें protection मिली हुई थी वो केवल उनी actions से protection मिली थी जो की एक executive के arbitrary actions होते थे लेकिन इस case के बाद arbitrary actions of legislature से भी हमें protection मिल जाती है कैसे अब हम समझेंगे देखिए अगर हम इस case के facts की बात करें तो हमें देखने को मिलता है कि मिसमेन का गांधी जो की एक बहुती famous political family से बिलॉंग करती है और जो की एक journalist की भूमिका में उस समय अपने आपको लेकर चल रही थी उन्होंने यहाँ पर passport के लिए apply किया passport उन्हें मिल भी जाता है passport act की तहत लेकिन उसके कुछ समय बाद यानि की 4th July 1977 को उन्हें एक letter मिलता है passport office डिली से जहां उन्हें ये बताया जाता है में एक और letter लिखा और passport authorities से पूछा कि भाई किस कारण से आप मेरा यहाँ पर यह जो passport है उसे impound कर रहे हो कृपया करके मुझे वो कारण की एक written statement भेजे ministry of external affairs की तरफ से इनको जवाब आता है कि आपको हम ये कारण नहीं बताएंगे in the interest of general public हमने ये तै किया है कि आपको वो कारण ना बताया जाए और ऐसा कहा गया कि भाई आपको जो है यहाँ पर आपका passport surrender करना होगा मजबूरन इन्हें article 32 के तहत एक written petition दायर करनी पड़ती है जहां इन्होंने कुछ claims किये या कुछ यहाँ पर इन्होंने contentions रखी वो अब हम देखने वाले हैं सबसे पहले तो इन्होंने कहा that it was an assault on her right of personal liberty as guaranteed under article 21 इन्होंने यहाँ पर एक case का यहाँ पर जो है नाम लिया that is Satvan Singh Singh Sahani versus Ram Ratnam case जिसमें Honorable Supreme Court already यह declare कर चुका था कि भाई article 21 में यानि कि right to liberty में personal liberty में right to go abroad या right to travel भी शामिल होता है साथी में इन्होंने यह contention दी that since right to go abroad is a part of personal liberty और अगर उसे चीनना भी है तो आपको यहाँ पर procedure established by law के हिसाब से चीनना होगा वो procedure आपके passport act में दिया हुआ है कि जब भी section 10 of the passport act के तहत आप किसी का passport impound करते हो तो उस व्यक्ति को एक written में reason देते हो कि भाई हम आपका passport क्यों impound कर रहे हैं यानि कि आपको passport act में लिखे हुए उस procedure को follow करके मेरा passport चीनना चाहिए था लेकिन आपने वो procedure नहीं follow किया और मुझे ये बताने से मना कर दिया कि भाई क्यों आप मेरा passport impound कर रहे हो hence उन्होंने क्या कहा कि भाई जो right of या rules of natural justice हैं उनको भी आपने contravene किया है और उन्होंने एक और contention रखी कि American Constitution में procedure established by law के साथ साथ due process of law भी लाया गया है भारत में भी procedure established by law जो है वो अमेरिका की तरज पर fair, just and reasonable होना चाहिए अगर ऐसा नहीं होता है तो ये हमारे मौलिक अधिकारों का हनन है ये सारी contention रखी जाती है श्रीमती मेन का गांधी के तरफ से जवाब में सरकार ने कहा कि भाई देखिए article 21 में लिखा है procedure established by law हम उसके हिसाब से चलेंगे due procedure की यहाँ पर कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ऐसा हमारे समिधान में लिखा नहीं गया है और हमारी जो constituent assembly थी उन्होंने इस शब्द को हमारे समिधान में डालने से मना कर दिया था तो हम क्यों उसको लेकर आएंगे बहराल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर सबसे पहले तो कुछ issues decide कि कि किस पर हमें judgment देनी है उनमें से दो सबसे जो important issues थे वो यह कि क्या जो सभी fundamental rights हैं that is 1914 and 21 क्या यह आपस में interconnected है या फिर यह mutually exclusive है पहली बात तो यह दूसरा जो सवाल उठा that what is the scope of procedure established by law क्या procedure established by law को हम केवल जो literal meaning है उसी के हिसाब से चलेंगे या फिर procedure established by law को हम एक wider meaning दे सकते हैं अब देखते हैं क्या क्या बाते हो टे मुख्य रूप से यहाँ पर honorable supreme court ने तीन बातें कही पहली बात तो यह that right to travel abroad comes under personal liberty under article 21 honorable supreme court ने यहाँ पर अपनी पुरानी judgment that is Satwan Singh versus Ram Ratanavali judgment को refer करते हुए यह spasht किया कि right to travel जो है वो एक personal liberty का एक part है इसी तरज पर right to travel abroad भी जो है वो personal liberty का हिस्सा माना जाएगा कहते जी hence no person can be deprived of such right except through the procedure established by law अब section 10 clause 3 sub clause C यहाँ पर empower करता है state को to seize the passport लेकिन जैसे कि हमने अभी देखा कि भाई जब आप किसी का passport seize कर रहे हो यानि कि जब किसी की liberty आप उससे चीन रहे हो तो उस liberty को चीनने के लिए आपको proper procedure follow करना होगा और उस procedure में आ जाता है कि आपको writing में उस reason को लिखना होगा जिसकी वज़े से आप उसका liberty चीन रहे हो और उसे भी बताना होगा कि हम आपकी liberty क्यों चीन रहे हैं लेकिन अगर state ऐसा नहीं करती है तो वो आप से procedure established by law के हिसाब से liberty नहीं चीन रहे है और state ने ऐसा नहीं किया central government ने यहाँ पर बताया ही नहीं कि क्यों आपका procedure जो passport है उसे impound किया जा रहा है hence ये जो कारवाई state की तरफ से की गई है ये article 21 के खिलाफ जाकर हुई और fundamental right under article 21 का हनन हुआ है दूसरी बात fundamental rights conferred in part 3 of the constitution are not distinctive nor mutually exclusive देखिये AR Gopalan का एक case आया था जिसमें Honorable Supreme Court ने ये कहा था कि जो हमारे fundamental rights हैं वो आपस में exclusive हैं exclusive मतलब क्या कि भाई article 14 का article 19 से ये article 21 से कोई लें दिन नहीं है अगर article 21 का हनन हो रहा है तो आप ये उसे जोड कर नहीं देखेंगे कि कहीं इसके साथ साथ article 19 का तो नहीं हनन हो रहा ये article 14 का तो हनन नहीं हो रहा उन्होंने क्या कहा था Gopalan की case में कि भाई यह तीनों या सभी fundamental rights हैं यह exclusive होते हैं, mutually exclusive हैं, यह आपस में जुड़े नहीं हुए, लेकिन उस judgment को overturn करते हुए, यहाँ पर Honorable Supreme Court ने क्या कहा, कि जितने भी fundamental rights हैं यह सारे के सारे mutually exclusive नहीं हैं, inclusive हैं, यह यहाँ पर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कहा, there is a unique relationship between the provisions of article 14, 19 and 21 and every law must pass the test of the said provisions, यानि कि आप यहाँ पर यह ensure करके चलोगे, कि भई यह जो golden triangle है, golden triangle कौन सा है भई, article 14, article 21 and article 19 का, आप यह ensure करके चलोगे, कि भई, जब भी कोई action या कोई कानून article 21 के तहत बनाया जा रहा है, यानि कि जब कोई कानून बनाया जा रहा है, article 21 में दी गई right to life and liberty को छीनने के लिए, तो कहीं ऐसा ना हो, कि वो कानून article 14 में दीए गए right to equality का भी हनन करता हो, या फिर article 19 में दी गए right to freedom of speech and expression etc का हनन करता हो, अगर ऐसा होगा, तो उस कानून को यहां पर हम null and void करार करेंगे, even if that law is in accordance with article 21, so कोई भी कानून आप किसी भी article के तहत बना रहे हो, इस चीज़ का ध्यान रखना है, कि वो कानून दूसरे जो articles हैं, उनके infringement में ना जाए, या उनके contravention में ना तीसरी बात यहां पर जो कही गई उससे पहले हमें article 21 एक बार पढ़ना चाहिए, article 21 क्या कहता है, article 21 कहता है जी protection of life and liberty, क्या कहा गया, no person shall be deprived of his life or personal liberty except according to the procedure established by law, क्या कहा गया कि भाई, कोई भी व्यक्ति से उसकी life या personal liberty नहीं छीनी जाएगी, except according to the procedure established by law, यानि कि जो procedure established by law है वो चाहे just है fair है या नहीं है अगर आप किसी की life या personal liberty चीन रहे हो तो procedure established by law से चीन लो अब वो just हो ना हो फरक नहीं पड़ता अगर इसका literal meaning देखे तो यहीं निकल कराता है कि बही कानून में लिख दिया हमारी पारलेमेंट ने कानून बनाया उसमें लिख दिया कि कोई चोरी करके भाग रहा है उसको गोली मार दो अब ये just है fair है कि नहीं है फरक नहीं पड़ता procedure established by law का तो मतलब यहीं है कि बही कानून जो बना दिया विधाईका ने हमारी legislature ने जो कानून बना दिया उसके हिसाब से हमारी जो कारेपालिका है हमारी executive है उसको काम करना चाहिए अब वो कानून just है fair है नहीं है फरक नहीं पड़ता बस आप उस कानून को follow करते चलो जब तक कानून को follow कर रहे हो जो procedure established by law है उसको follow कर रहे हो आप ठीक हो कारेपालिका ठीक है नहीं तो गलत है plain reading तो यहीं कहते है लेकिन यहाँ पर for the first time यहाँ पर यह जो case आता है वो यहाँ पर कहता है यानि कि यह जो मेन का गांधी वाला case है इसमें कहा गया court categorically stated that the procedure established by law should be just, fair and reasonable and non-arbitrary bringing it into the definition of due process of law so यहाँ पर यह जो शब्द है वो तो है procedure established by law लेकिन जब मेन का गांधी में यह कह दिया गया कि भाई कोई भी procedure से आप किसी की life या liberty नहीं छीन सकते वो procedure जो है just, fair and non-arbitrary होना चाहिए जब यह बात कह दी तो बिना कहे due process of law को या बिना लिखे article 21 में due process of law को introduce कर दिया honorable supreme court ने अब हम बात करते हैं procedure established by law की तो यही होता है कि भाई there should be some law which provides for the procedure of deprivation of life and personal liberty कोई कानून होना चाहिए जिससे आप किसी की life या personal liberty लेने के लिए authorized हो यानि कि हमारी executive जो है वो life या personal liberty लेने के लिए empowered है वो कानून जिसमें वो procedure लिखा है या वो procedure just है, fair है, reasonable है यानि कि laws of natural justice को follow करता है, principles of natural justice को follow करता है या नहीं करता है फरक नहीं पड़ता ये तो है procedure established by law due process of law का क्या मतलब है due process of law का मतलब होता है कि वो जो कानून है वो यहाँ पर केवल और केवल ऐसा ना हो कि सिरफ और सिरफ कह दिया वो just, fair and reasonable भी होना चाहिए देखिए ये जो due process of law है ये हमारे, I mean जो constitution of United States of America है उसमें 8th amendment के द्वारा ये शब्द को लाया गया था जैसे कि हमने starting में यहाँ पर discussion किया कि इंडिया में भी Indian Constitution Assembly जो थी वो इसको लाने का प्रस्ताव लेकर आती है लेकिन debate के बाद इसे reject कर दिया गया कारण क्या था कारण ये था कि हमारी Constituent Assembly ने ये देखा कि due process of law को बहुत ही exploit किया गया था अमेरिका के courts के द्वारा हम यहाँ पर देखते हैं that American courts had acquired immense powers in the garb of due process of law and were making excessive interference in the legislative and executive actions of the state तो इन्हें देखने को मिलता है हमारी Constituent Assembly के लोगों को देखने को मिला कि भाई due process of law का इस्तेमाल जो है अमेरिका के courts बहुत जादा कर रहे हैं कोई भी legislative action होता है कोई भी executive action होता है यह कह देते हैं जी नहीं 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 due process of law follow नहीं हुआ काटा मार दो उस चीज़ से बचने के लिए उस experience से सीख लेते हुए हमारे जो Constituent Assembly के लोग थे उन्होंने इस शब्द को हमारे article 21 में लाने से मना कर दिया court ने कहा कि कोई भी procedure अगर 21 के तहट आप किसी भी procedure से किसी के life or liberty लेकर चीन रहे हो या उसको उससे वांचित कर रहे हो तो वो procedure केवल procedure established by law नहीं होना चाहिए उसके साथ साथ तो वो procedure due भी होना चाहिए यानि कि just fair, reasonable and non-arbitrary भी होना चाहिए अब मेन का गांथी case पर दुबारा आते हैं इस case में honorable supreme court ने ये बात कही that there is a clear infringement of the basic ingredients of principles of natural justice that is audio altarm partum देखे भई, audio altarm partum का क्या मतलब होता है, इसका मतलब यह है right to be heard आप अगर किसी को सजा दे रहे हो उसको सजा देने से पहले या किसी की आप liberty छीन रहे हो तो वो liberty छीनने से पहले उसको सुनना जरूरी है that is one of the basic principle of natural justice अगर आपका procedure established by law ऐसा नहीं करता है, यानि कि अगर आपका procedure established by law सीधा कहता है कि जिसने चोरी की है उसको बिना सुने गोली मार दो या उसको बिना सुने, जेल में डाल दो तो वो principles of natural justice के खिलाफ जा रहा है, खास करके ordi, ultram, partum के खिलाफ जा रहा है जिसकी वज़े से वो जो procedure है, वो procedure established by law तो हो सकता है, लेकिन due process of law नहीं हो सकता, और वहीं यहाँ पर भी हुआ, कि आपने में में का गांधी का passport जो है वो तो छीन लिया, लेकिन उनसे बिना सुने, कि भाई क्यों आपका passport ना छीना जाए आप क्यों ऐसा कर रहे हो कि आपका हमें passport छीनने पर मजबूर हो रहा है सामने से जवाब आने देते लेकिन आपने ऐसा नहीं होने दिया यानि कि जो उनकी सुनवाई होनी चीये थी वो बिना सुने आपने उनकी liberty चीन ली उनका freedom चीन लिया वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि Honorable Supreme Court ने highlight करके उसे गलत ठहराया खर यह थी पूरी judgment में का गांधी की जिसमें हमें तीन मुख्य रूप से बातें देखने को मिली आप में से जो भी students UP, APO की त्यारी कर रहे हैं वो हमारी test series का benefit उठा सकते हैं बहुत ही affordable rate में आपको provide कर आई जा रही है MP की जो successful test series थी उससे experience लेकर हम और आगे बढ़ रहे हैं आपको यह पूरी judgment समझ आएगी पसंद आएगी और आपको यह वीडियो पसंद आएगी अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे तिल दन thank you and have a great day ahead